Hello friends, welcome to my channel Books for Life. I hope आप सब अच्छे होंगे और आपने अपने कोरोना काल को बहुत अच्छे से एंजॉय किया होगा और कुछ नया आर्ट ज़रूर बनाया होगा। आज जो हम बनाने जा रहे हैं वो है fish. तो आइए इसकी हम शुरुआत करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने एक fish का कटआउट लिया हुआ है। फिर उसके बाद आपके पास जो भी, ये देखिए एक छोटा भी मैंने लिया हुआ है, ये बड़ा है ये छोटा है। उसके बाद आपके पास जो भी कार्डबोर्ड होगा आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं इस टाइप का, और आप उससे कटिंग्स निकाल लेंगे। उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे, हम लेंगे पी ओ पी। तो ये मैं पी ओ पी ले रही हूँ, थोड़ा काफ़ी है इतना, और इसमें मैं मिला रही हूँ थोड़ा पानी और इसे हल्का सा पानी से सिर्फ मैशअप कर रही हूँ, मिक्स कर रही हूँ पानी। बहुत पतला नहीं बनाना है घोल, हल्का सा मोटा ही रखना है ताकि हम इसके ऊपर उसकी लेयर को लगा सकें। ये देखिए दोस्तों, ये इस टाइप का कुछ थोड़ा सा मैंने पी ओ पी रेडी कर लिया है। अब मैं पानी हटा दे रही हूँ। अब जैसे कि मेरे पास ये कटिंग है, मैं इसके ऊपर इसे अप्लाई कर रही हूँ। चारों तरफ से जितनी भी गैपिंग है सारी गैपिंग्स को आप फील कर लीजिए। ये देखिए, ये गैपिंग्स में भी मैंने पी ओ पी को फील कर दिया। जस्ट स्मूथ कर लीजिए उसे उंगलियों से, या फिर आपके पास टूल्स होंगे तो आप उससे भी कर सकते हैं। मुझे उंगलियां ज़्यादा प्रेफर लगती हैं। ये ये हमारा रेडी हो गया है। अब मैं इसे ड्राई होने के लिए छोड़ देती हूँ।
दोस्तों ये मेरे fish जिसके ऊपर हमने पी ओ पी अप्लाई किया था, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, ड्राई होने के बाद ये ऐसा दिखेगा। अब ये मैंने सैंड पेपर लिया हुआ है और इसे मैं प्लेन कर रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये पूरी तरह से प्लेन हो गया है। अब हम इस पे कलर अप्लाई करते हैं।
कलर अप्लाई करने के लिए हमें एक्रेलिक कलर्स की जरूरत पड़ेगी। आपके पास जो भी हो आप ले सकते हैं। ये आप साइड्स में भी कर देंगे, नहीं तो वो वाइट वाइट दिखेगा। ये ग्रीन कलर मेरा हो गया है। अब मैं येलो कलर ले रही हूँ। कोई भी दूसरा कलर जब आप ब्रश में यूज करते हैं तो पहले ब्रश को अच्छे से साफ कर लीजिए, उसके बाद ही आप नए कलर में ब्रश को डालिए। ये मैंने अब गोल्डन येलो लिया हुआ है। अब दोस्तों मैं ऑरेंज कलर ले रही हूँ। कलर टोटली आपकी चॉइस पे है, आपको जो भी कलर्स लेने हैं आप ले सकती हैं। मैंने इसमें तीन कलर का इस्तेमाल किया है। आप सिंगल कलर्स भी ले सकते हैं, डबल भी ले सकते हैं या उससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस कलर का किस तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं। ये मैंने ऑरेंज कलर कर लिया। अब मैं दोस्तों फिर से ग्रीन कलर जो मैंने fish के फेस पे लगाया था वही कलर मैं इसकी पूंछ में भी लगा रही हूँ। वापस से ब्रश को अच्छी तरह से धो लीजिए और उसके बाद ये ग्रीन कलर और ये पूंछ में अप्लाई कर दीजिए। ये मेरी fish लगभग लगभग तैयार हो रही है। अब थोड़ी सी डिटेलिंग करनी पड़ेगी। मैरून कलर मैंने लिया हुआ है और मैं इससे इसकी विंग्स टाइप की चीज़ें बना दे रही हूँ। ये देखिए, आप अपने fish को अपने हिसाब से कैसे भी डेकोर कर सकते हैं दोस्तों। हल्का सा डेकोर करने के लिए मैं इससे इसके ऊपर डॉट्स बना दे रही हूँ। दोस्तों अब ये मैंने ब्लैक कलर का एक्रेलिक कलर लिया हुआ है। अब मैं इससे इसकी आंखें बना रही हूँ और ये इसकी fish की मुंह। ये मैं यहाँ पे लाइन खींच रही हूँ इससे, यहाँ पे भी। ये टोटली आपके ऊपर है, आपको जो भी इसमें पैटर्न बनाने हैं आप बना सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर एक ये पैटर्न ले रही हूँ। दोस्तों ये वाइट कलर लिया मैंने और ये जो मैंने इसके विंग्स बनाए थे इसके ऊपर वाइट से आउटलाइन बना दे रही हूँ। ये मैंने वाइट कलर से यहाँ पे आउटलाइन दे दिया और ये पूंछ पे भी थोड़ा थोड़ा वाइट डाल दिया है। अब मैं थोड़ा येलो कलर ले रही हूँ, फिर से ब्रश को वॉश किया और ये इसकी पूंछ पे ये टोटली आपके ऊपर है दोस्तों, आप इसे किस तरह से डेकोरेट करना चाह रहे हैं। और ये मेरी fish रेडी हो गई है, बस मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, आप कोई भी पैटर्न इस पर डाल सकते हैं। अब इसके ऊपर हम लास्ट में एक काम और करेंगे फ्रेंड्स, कि जब हमारे पास ये सूख जाता है तो हम इसके ऊपर पिक्चर वार्निश थोड़ा सा अप्लाई कर देंगे। उससे क्या होगा, थोड़ा सा शाइन आ जाएगा हमारे डेकोर पे। ये मैंने पिक्चर वार्निश लिया हुआ है और ये मैं इसके ऊपर जस्ट टच कर दे रही हूँ। चूंकि हमने कार्डबोर्ड के ऊपर पीओपी यूज किया था तो इससे हमारे प्रोडक्ट पे कोई भी असर नहीं पड़ेगा, ये खराब नहीं होगा, बल्कि इसकी चमक बढ़ जाएगी। लेकिन ये आप जब आपका प्रोडक्ट ड्राई हो जाए, जब आपका आर्ट कंप्लीटली ड्राई हो जाए, तभी आप इसको पिक्चर वार्निश करिएगा दोस्तों, नहीं तो इसके कलर्स क्या होंगे ना, स्प्रेड हो जाएंगे। पिक्चर वार्निश आप कोई भी ले सकते हैं, ये मैंने कैमलिन का लिया हुआ है। ये देखिए, ये इसके ऊपर और भी शाइन आ गई। इस तरह से आप बाकी के फिशेस को भी कंप्लीट कर लेंगे। और आप चाहें तो इसके ऊपर आपकी चाय की कप को रख सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास चाय का कप तो नहीं है, पानी का कप है ये। या फिर आप इसे wall hanging के तौर पे बना सकते हैं। ये यहाँ से आप इसे लटकाने के लिए रस्सी में चिपका सकते हैं और ऐसे यहाँ पे दो, यहाँ दो लगा दीजिए, आपकी वॉल डेकोर तैयार हो जाएगी। तो ये आपके ऊपर है, आप इसे जो भी बनाना चाहें आप बना सकते हैं। मैंने एक बेसिक स्ट्रक्चर आपको बताया है किस तरह से बनाना है। आप इसे बनाइए और मुझे ज़रूर ज़रूर कमेंट करिए कि आपने इसे किस तरह से बनाया और इसका इस्तेमाल कहाँ पे किया, वॉल डेकोर में किया या चाय के कप वगैरह रखने के लिए किए हैं, या फिर आपने कुछ इससे और इंटरेस्टिंग सा कुछ आइडिया निकाल के उसमें कुछ ऐड किया हुआ है। ठीक है दोस्तों, I hope मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आप अपना ध्यान रखिए, तब तक के लिए बाय।